असलाम अलकुम, वेलकुम करता हूँ आपको अपने इस गार्डनिंग चैनल पर जिसका नाम है बिगनेस गार्डनिंग जैसा कि आप देख रहे हैं यह है मेरा टमाटर का बॉद्धा जो के मैंने सीड से ग्रो किया था विडियो इसके मैं नहीं बना सका क्योंकि चैनल मैंने लेट क्रियेट किया था और सीडलिंग इसके मैंने पहले कर ली हुई थी पेटी में मैंने इसको लगाया है इसके लिए देखें हम बोरी लगाई है ताके इसमें से मिट्टी ना निकले पैठी के अदर बोली डाल के उसके अंदर मैंने जोई अपनी मिठी डाल दी and पते अन्युज़ के पंपोस्ट बन जाए इसमें दू पौदे मैं लगा दिया सो यह देखें जो तेमाटर सेमें सैलड में खाते हैं हांडी में डालते हैं ये वो वाले सीड्स हैं मैंने वहां से कलेक्ट किये टमाटर में से and then इनको जो है लगा दिया सोवा ये देखें आप ये हैं मैंने दो पौदे ये हैं उसके अलावा ये हैं और भी काफी सारे मैंने बनाए हैं लगा दिये हैं and सबकी ग्रोथ में बहुत अच्छी चल रही है तमातर के पौदो की एक ये जो है कमजोरी है कि इसके मिली बग्स का अटैक बहुत ज़्यादा होता है उसके लिए जो है नीम ऑईल या अधरवाइस एक और टेक्नीक है कि आप वुड एश जो है वाइट कलर का जो पावदर होता है वो ले अपने पौदो को थो जैसा कि आप देख रहे हैं फ्लावरिंग हुई भी है एंड ये देखें इस पे टमाटर भी बन रहा है ये फोकस कर पाऊं सॉरी ब्रैक्ग्राउंट ली क्योंकि मैंने च्छत पे रखे हैं ये देखें टमाटर भी बन रहा है एक ये बन रहा है और उसके इलावा एक ये जोटा सा बन रहा है तो फ्रूटिंग इस पर स्टार्ट हो गई है फ्लावरिंग काफी अच्छी हो रही है तो विडियो आपको मैं बेसिकली इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को मोटिवेट कर सकूँ सीड कहां से मिलें सिंपली जो आप सालेड में यूज करते ह हैं इनको ग्रो करने के लिए अमीद करता हूँ कि मेरी विडियो से क्या मोटिवेट होते होंगे क्योंकि यह सबसे चीब तरीके हैं जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ अगर पॉर्ट का भी इश्यू है आपके पास तो यह देखे मैंने गमले में उगाया गया गया पास एक्सट्रा पड़ी होते हैं उनको कर दो पेटी दे तीन देने वो आपको वैसे फ्री आफ कॉस्ट यह पेटी दे देते हैं वो धी कार्ट के इसमें डाल गया इसमें बस मिटी फिल की है एंड सीडिलिंग करती है तो आप देख रहे हैं इंशाला नेक्स वीडियो में मैं इसकी शेयर गिरूँगा जब यह टेमाटर थोड़े बड़े हो जाएंगे तो यह थी आज की वीडियो उमीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी कि पसंद नहीं हो तो लाइक करें शेयर करें मिलते हैं इंशाला नेक्स वीडियो में अपना बहुत सा ख्याल रखेगा अलाहफिर्स